Hello friends, welcome to my channel technical Josh. Friends, इस video में हम लोग डिटेल से बात करने जा रहे हैं कि आखिर आपके arogya setu एप्लीकेशन में रेड कलर की danger symbol क्यों दिखाई जा रही है, आखिर इसका मतलब क्या है, क्या इस ऑप्शन को देखने के बाद वाकई आपको डरने की जरूरत है या नहीं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जोशी और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब की चैनल TECHNICAL JOSH। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर यह कहना चाहूंगा कि इस ऑप्शन को अपने arogya setu एप्लीकेशन में देखने के बाद आपको डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स यह आपके या हमारे सभी के फोन में दिखाई दे रही है। दरअसल यह इस एप्लीकेशन का एक अप टू डेट है, इसके लिए ही यह ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। फ्रेंड्स इसको विस्तार से समझने के लिए मैं आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर चलता हूं, उसके बाद सारी जानकारी सारी डिटेल इसके बारे में हम वहीं पे लाइव बात करेंगे।
यदि आपने arogya setu एप्लीकेशन 27 अप्रैल को या उसके बाद कभी भी यदि डाउनलोड की है तो यह ऑप्शन आपको ऑटोमेटिक ही मिल जाता है। पर ऐसे व्यक्ति जिन्होंने arogya setu एप्लीकेशन 27 अप्रैल के पहले ही arogya setu एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया था, उन लोगों को यह ऑप्शन पहले नहीं मिल रहा होगा। तो फ्रेंड्स जरूरत है कि आप अपने arogya setu एप्लीकेशन को अप टू डेट कर लीजिए, उसके बाद ऑटोमेटिक यह ऑप्शन आपके arogya setu एप्लीकेशन में ऐड कर दी जाएगी। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि आखिर यह ऑप्शन क्यों दिया गया है और यह क्या है। तो फ्रेंड्स जाहिर सी बात है कि आपके मन में भी यह जिज्ञासा होगी ही कि आखिर यह ऑप्शन क्या है और क्यों दिया गया है। तो चलिए इसको जानने के लिए हम भी इसके ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के साथ ही देख सकते हैं आपकी जो आंखें हैं रेड कलर में लिखे गए लाइन को पढ़ती है कि टेस्टिंग के लिए सैंपल कलेक्ट हो गया है और COVID 19 का टेस्ट पॉजिटिव है। दरअसल फ्रेंड्स हमारी जो आंखें होती है वो रेड कलर को जल्द ही कैप्चर करती है और आप भी यहाँ पर रेड कलर में लिखे गए दोनों लाइनों को एक साथ पढ़ करके डर जाते हैं। दरअसल पढ़ने के बाद डर जाना स्वाभाविक ही है। तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा कि आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा जा रहा है कि आपकी टेस्टिंग के लिए सैंपल कलेक्शन हो गया है और न ही इस ऑप्शन का ऐसा कहना है कि आपका COVID 19 का टेस्ट पॉजिटिव है। दरअसल फ्रेंड्स यह जो है वो एक क्लिकेबल बटन है, दोनों भी आप देख सकते हैं। इसको क्लिक करके आप यहाँ से आगे ऑप्शन पर बढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि आखिर यह ऑप्शन हमारे फ़ोन में क्या कर रहा है। तो फ्रेंड्स दरअसल यह एक अप टू डेट है। इस अप टू डेट के माध्यम से चाहे तो आप एक जिम्मेदार नागरिक का फर्ज निभाते हुए यदि आपकी टेस्टिंग के लिए सैंपल का कलेक्शन किया गया है या आपका COVID 19 का टेस्ट पॉजिटिव है तो आप एक जिम्मेदार नागरिक का फर्ज निभाते हुए यहां से मैनुअली ही इस दोनों ऑप्शन का यूज करते हुए अपनी डेटा को गवर्नमेंट के सर्वर पर शेयर कर सकते हैं, वो भी उसी समय जिस समय की आपकी रिजल्ट आ जाती है, या यदि आपका सैंपल का कलेक्शन हो गया है उसी समय आप यहां से इस अप टू डेट के माध्यम से आप अपनी स्टेटस जो है इस arogya setu एप्लीकेशन के माध्यम से गवर्नमेंट के सर्वर पर अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके बारे में भी यहाँ पर लिखा गया है, ऑलरेडी देख सकते हैं ऊपर में आपको ब्लैक कलर में दो लाइन लिखी हुई है, बट लोगों की नज़र क्या है रेड कलर के ऊपर ज़्यादा जाती है, इसलिए वो इस ऑप्शन पर नहीं ध्यान देते हैं और इस नीचे के दोनों भी लाइनों को एक साथ पढ़ करके डर जाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल लिखा गया है कि आपका जो डेटा है वो हमेशा आपके फ़ोन पर सेव होता है, इसे सुरक्षित सरकारी सर्वर पर शेयर करें। अगर first option है टेस्टिंग के लिए सैंपल कलेक्ट हो गया है और second option है COVID 19 का टेस्ट पॉजिटिव है। तो फ्रेंड्स आपको गलती से भी यहाँ पर गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, यानी कि यदि मान लेते हैं कि आपका न तो सैंपल का कलेक्शन किया गया है और न ही आपका रिजल्ट COVID 19 के लिए पॉजिटिव है, तो इस दोनों ऑप्शन आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है, आपको इस पर गलती से भी भूल के क्लिक नहीं करना है। चलिए मान लेते हैं कि लोगों की यदि जिज्ञासा है और इसके ऊपर उन्होंने क्लिक करके यहाँ पर इस ऑप्शन के ऊपर यदि वो पहुंच भी जाते हैं, और चलिए मान लेते हैं कि हम first option के ऊपर यदि हम क्लिक करके देख लेते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है लोग इस पर क्लिक करेंगे ही गलती से ही देखने के लिए कि आखिर क्या होता है। तो कोई बात नहीं है, यदि आप इसने इसके ऊपर क्लिक भी कर दिया है तो भी यह आपको लास्ट ऑप्शन और देता है। देख सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग में मदद के लिए ब्लूटूथ और जीपीएस के माध्यम से कैप्चर किए गए आपके संवाद डेटा को भारत सरकार के साथ शेयर किया जाएगा। और नीचे आपको एक क्लिकेबल बटन मिल जाता है, कंफर्म करें और आगे बढ़े। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको ध्यान देना है कि गलती से भी आपको इस वाले ऑप्शन पर तो बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना है कि कंफर्म करें और आगे बढ़े। यदि आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो फिर आपकी जो डाटा होगी वो गवर्नमेंट के वेबसाइट पर जो उनकी जो सर्वर है उस पर अपलोड कर दी जाएगी और आपके कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग में जितने भी लोग आए होंगे उनको अलर्ट भेजा जा सकता है। तो फ्रेंड्स आपको गलती से इस ऑप्शन का यूज नहीं करना है। तो फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन का यूज तभी कीजिएगा जब आप यदि COVID 19 positive पाए जाते हैं या यदि आपका सैंपल लिया जाता है तो ही, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब भी आपका कलेक्शन लिया जाता है तो कम से कम 24 आवर्स जो है लग जाते हैं उसकी रिपोर्ट आने में। तो फ्रेंड्स यदि आप जल्द यदि यहाँ से यदि मैनुअली बता देंगे कि आपकी जो है वो टेस्टिंग के लिए एक सैंपल ली गई है, तो यहाँ पर क्या है कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में उनको मदद मिलेगी और वो जल्द से जल्द और लोगों को अलर्ट कर सकते हैं। साथ ही उनके सर्वर पर भी अपलोड रहेगा कि किस लोकेशन से कितनी सैंपल ली जा रही है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स फिलहाल जो है हम यहाँ से क्रॉस कर देते हैं, यानी कि बैक हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको जो है इस ऑप्शन के बारे में सारी डिटेल मिल गई होगी कि यह ऑप्शन किस तरह से है और क्या काम करती है। और फ्रेंड नीचे देख सकते हैं आपको और भी अप टू डेट मिल जाती है आपके arogya setu एप्लीकेशन में,
जिसमें कि आपको एक किलोमीटर के रेडियस में यदि कोई भी कोविड पेशेंट यदि पाया गया है उसकी भी स्थिति आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके बारे में हम लाइव दूसरे वीडियो में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि मैं आपको अलग अलग स्थिति में आपको दिखाऊंगा कि रेड जोन एरिया में यदि आप जाते हैं तो किस तरह से वहाँ स्थिति इसकी चेंज हो जाती है, या फिर यदि आप सेफ जोन एरिया में रहते हैं तो वहाँ इसकी स्थिति किस तरह से रहती है, सभी के बारे में हम लाइव नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे।
क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में केवल आप यही जानना चाहते थे कि यह रेड सिंबल क्यों दिया गया है आपके arogya setu एप्लीकेशन में और क्या कोई डरने की जरूरत है भी या नहीं, यह ऑप्शन किस काम में आता है, सारी की सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिल गई है।
साथ ही फ्रेंड्स यदि आप जानना चाहते हैं कि arogya setu एप्लीकेशन की मदद से किसी भी COVID 19 पेशेंट को किस तरह से track किया जाता है, आखिर किस तरह से ब्लूटूथ या लोकेशन का यूज किया जाता है, तो फ्रेंड्स आप हमारी ये वाली वीडियो जरूर देखिएगा। इसमें मैंने डायग्राम से आपको पूरी तरह से लाइव जो है समझाया है। साथ ही फ्रेंड्स इसमें आपके बहुत सारे जो भी डाउट्स आपके मन में है उसके भी आपको उत्तर मिल जाएंगे, सारे कुछ जो है डायग्राम से बताए गए हैं, तो आप आसानी से इसे समझ पाएंगे। तो I hope कि आपको फ्रेंड्स यह वीडियो पसंद आई होगी।
साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको और भी बताना चाहूंगा कि आगे जो है आपको arogya setu एप्लीकेशन जो है काफी मस्ट होने जा रहा है, आपको यूज करना ही पड़ेगा। फ्रेंड्स आपकी arogya setu एप्लीकेशन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, आपको इसे जरूर यूज करना चाहिए। फ्रेंड्स arogya setu एप्लीकेशन आपके और हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है इसका अंदाजा आप केवल इसी बात से लगा सकते हैं कि 29 अप्रैल को गवर्नमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया, एक नोटिस जारी किया है, जिसके हिसाब से यदि आप एक सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या फिर आप स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो यदि आप ऑफिस जाते हैं तो आपके फोन में यह एप्लीकेशन मस्ट है, होनी ही चाहिए। साथ ही इस एप्लीकेशन में आपकी जो स्थिति है, आपकी जो स्टेटस है, वो भी बिल्कुल सेफ जोन में होना चाहिए, उसके बाद ही आपको ऑफिस में एंट्री मिलेगी। तो फ्रेंड्स इससे आप समझ सकते हैं कि यह एप्लीकेशन आपके लिए कितनी महत्वपूर्ण है। साथ ही फ्रेंड्स फ्यूचर में ऐसी भी संभावना हो सकती है कि आप यदि प्राइवेट सेक्टर में भी काम करते होंगे तो वहां पर भी आपको arogya setu एप्लीकेशन यूज करना अनिवार्य कर दिया जाए। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक, अपने फैमिली मेंबर्स तक शेयर कीजिए, ताकि वो भी जान सके कि आखिर उनके arogya setu एप्लीकेशन में जो रेड सिंबल दिख रही है उनसे डरने की उन्हें बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, वो बिल्कुल सेफ जोन में है। और फ्रेंड्स यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी दबा लीजिए, ताकि फ्रेंड्स इस तरह की यदि कोई भी अपडेट आती है तो फ्रेंड्स इसकी जानकारी आपको आपके मोबाइल पर मिलती रहे हमारे वीडियो के माध्यम से।